Hello friends, welcome to my Study Fit of Physical Education channel. दोस्तों, आज के सेशन में 20 MCQ क्वेश्चंस हैं। सभी क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सभी क्वेश्चंस को ध्यान से देखिएगा, शुरू से लास्ट तक वीडियो देखिएगा। जैसा कि आपका BPSC TRE 3 का 21 जुलाई को जो एग्जाम है उसका एडमिट कार्ड आ चुका है, सभी अपने अपने स्थान को देख चुके होंगे। तो दोस्तों, समय नष्ट न करते हुए चलते हैं आज के क्वेश्चंस के तरफ। जैसा कि मैं दो वीडियो डेली अपलोड कर रही हूँ जब तक कि आपका एग्जाम ना हो जाए, यानी अब 10 दिन बचा ही है। तो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, 100 मीटर दौड़ में वायु का वेग कितने समय के लिए मापा जाता है? तो दोस्तों, जो वायु का वेग होता है वह केवल 100-200 मीटर दौड़ में और 100-200 मीटर एंड 100 और 110 मीटर बाधा दौड़ में मापा जाता है और लंबी कूद और ट्रिपल जंप में मापा जाता है। जिसमें से 100-200 मीटर दौड़ में हवा का जो वेग होता है वह 10 सेकेंड का लिया जाता है। तो यहाँ पे 10 सेकेंड आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। वही भी पूछेगा दोस्तों कि 100-110 मीटर बाधा दौड़ में हवा का वेग कितने सेकंड के लिए मापा जाता है? तो 13 सेकंड के लिए। बाधा मान लीजिए बाधा पड़ गया, थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा तो 13 सेकंड हो गया। एंड लंबी कूद और ट्रिपल जंप के लिए जो हवा का वेग होता है वो 5 सेकंड के लिए मापा जाता है। जंप हो रहा है, जल्दी हो रहा है, तो यहाँ पे 5 सेकंड के लिए मापा जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे इंग्लिश में भी दिया हुआ है, आप जिसको प्रॉब्लम हो इंग्लिश में देख सकता है। ठीक है, पर for how much time is the wind velocity measured in 100 metre race. तो यहाँ पे 10 सेकेंड आपका राइट आंसर होगा, option number B. And next question है, ओलंपिक के प्रतीक चिन्ह में बना पीला छल्ला किस महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है? The yellow ring in the Olympic emblem represents which continent. तो दोस्तों यहाँ पे 5 छल्ले होते हैं ओलंपिक झंडे पर, और जो अंग्रेजी के डब्लू आकार का होता है, जैसे कि आपने देखा होगा कि ऊपर 3 होते हैं इस तरीके से, ठीक है, और नीचे 2 होते हैं। ये डब्लू के आकार का बन जाता है, जिसमें से नीला, पीला, काला, हरा, लाल ये 5 प्रकार के होते हैं।
जिसमें से नीला जो है वो यूरोप महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है और पीला एशिया महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है, काला अफ्रीका महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है, हरा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है एंड लाल अमेरिका महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है। ये पांचों छल्ले पांच महाद्वीपों का प्रतिनिधित्व करता है, यानी दुनिया की एकता को प्रदर्शित करता है। यहाँ क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि पीला छल्ला किस महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है, तो पीला छल्ला एशिया महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है। तो यहाँ पे एशिया महाद्वीप नहीं दिया हुआ है किसी भी ऑप्शन में, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, none of none of the above, यानी कि ऑप्शन नंबर ई आपका राइट आंसर होगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोटेपन का मापन निम्न में से किसके द्वारा होता है? Obesity is measured by which of the following. तो दोस्तों यहाँ पे आप एक एक को देखेंगे, गोनियोमीटर से क्या मापा जाता है दोस्तों, तो गोनियोमीटर से लचीलापन मापा जाता है, जोड़े को कोण को मापा जाता है। स्कोलियोमीटर से, स्कोलियोमीटर से क्या मापा जाता है दोस्तों, स्कोलियोसिस को मापा जाता है, रीढ़ की हड्डी को, रीढ़ की हड्डी की विकृति को। एंड यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका स्किन फोल्ड कैलिपर। ठीक है, मोटेपन को, ओबेसिटी को स्किन फोल्ड कैलिपर से मापा जाता है, बीएमआई से मापा जाता है। और दो तीन चीज़ें हैं, इसका मैं अलग से वीडियो बना दूंगी क्योंकि ये कंफ्यूज कर सकता है आपको, जैसे कि टी आर ई टू में पूछा हुआ था। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्नायु का खींचना कहलाता है, stretching of the ligament is called. तो आपको पता है दोस्तों, जो लिगामेंट और टेंडन होता है, लिगामेंट जो होता है दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ता है, लेकिन टेंडन क्या होता है, कंकाल मांसपेशियों को, ऐच्छिक पेशियों को हड्डियों के साथ जोड़ता है। तो जो मैंने आपको ट्रिक बताया हुआ था कि स्प्रेनली और स्ट्रेनम, ऐसे बोलिए, स्प्रेनली यानी स्प्रेन जो होता है, ली यानी कि लिगामेंट, लिगामेंट में जो चोट आती है अत्यधिक खिंचाव और चोट से जो चोट लगता है उसे हम स्प्रेन यानी कि मोच कहते हैं। क्या कहते हैं? स्प्रेन यानी कि मोच कहते हैं। और जो मांसपेशी या टेंडन में चोट लगती है उसे हम स्ट्रेन यानी खिंचाव कहते हैं। याद रखिएगा, हिंदी में लिगामेंट की चोट क्यों कहेगा तो हिंदी में, इंग्लिश में स्प्रेन और हिंदी में मोच होगा। और जब मांसपेशी और टेंडन की चोट के बारे में पूछेगा तो इंग्लिश में स्ट्रेन और हिंदी में खिंचाव होगा, याद रखिएगा। और यहाँ पे एब्रेजन जो होता है वो रगड़ लग जाता है जो ज़मीन पर या किसी भी चीज़ में, लेकिन रक्त नहीं आता, लाल पड़ जाता है, स्ट्रॉबेरी भी कहते हैं, टॉप बर्न भी इसको बोला जाता है। तो यहाँ पे option number A right answer हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन में पेशियां क्या होती है? In isometric contraction the muscles. तो आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन में जो पेशियां होती हैं दोस्तों, न सिकुड़ती है न फैलती हैं। आइसो मतलब सेम, मेट्रिक मतलब लंबाई, यानी सेम लंबाई होती है और कोई प्रत्यक्ष गति नहीं होती है, कार्य होता दिखाई नहीं देता है और लंबाई न छोटी होती है न बड़ी होती है, नो चेंज, कोई चेंज नहीं होता, जैसे दीवार को धक्का मारना। तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन राइट नहीं होगा। यहाँ पे दिया है ए सिकुड़ती है, तो दोस्तों ये सिकुड़ती है न फैलती है, लंबी नहीं होती है, जितनी लंबी होती है उतनी ही सिकुड़ती है, तीनों गलत है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है, नन ऑफ the above यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विख्यात हॉकी खिलाड़ी द्वारा गोल्डन हैट्रिक पुस्तक लिखी गई? Which famous hockey player wrote the book golden hattrick? तो दोस्तों यह पुस्तक लिखी गई है बलबीर सिंह के द्वारा। किसके द्वारा? बलबीर सिंह के द्वारा, ठीक है। बलबीर सिंह ने लिखा हुआ है इस पुस्तक को और बलबीर सिंह जो है हॉकी के खिलाड़ी हैं जिन्होंने ओलंपिक में सर्वाधिक गोल किए हैं। तो ओलंपिक में सर्वाधिक गोल फाइनल में करने वाले खिलाड़ी हैं बलबीर सिंह, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, खेलों से संबंधित उत्तम गतिविधियां करने के लिए शरीर के विभिन्न अवयवों का सामंजस्य बनाने की योग्यता को क्या कहते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह, ठीक है। The ability to coordinate various body parts to perform perfect sports activities is called. दोस्तों यहाँ पे कह रहा है कि हम कोई सी भी खेल गतिविधि को अच्छे ढंग से, उत्तम ढंग से संपन्न कराने के लिए अपने शरीर के विभिन्न अवयवों यानी कि अंगों का संचार सामंजस्य बनाने की योग्यता को क्या कहते हैं। जैसे आप फुटबॉल खेल रहे हैं, हमें हमारा आँख नियंत्रण करेगा, पैर, हाथ सब एक साथ उसको संचालित करेंगे, तो इसको हम कहते हैं युग्मन योग्यता यानी क्यूपलिंग एबिलिटी। ये कोऑर्डिनेशन के अंतर्गत आता है, इसको हम कहेंगे क्यूपलिंग एबिलिटी यानी कि युग्मन योग्यता। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर होगा दोस्तों, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया हुआ है कि जो हमारा कोऑर्डिनेशन एबिलिटी है वो सात प्रकार की होती है। जैसे कि कोऑर्डिनेशन एबिलिटी क्या है, पहले जो है एजिलिटी यानी चपलता कहा जाता था, उसी का नया नाम कोऑर्डिनेशन एबिलिटी है। जो जो समन्वय योग्यता यानी कि कोऑर्डिनेशन नाम दिया गया है, जो केंद्रीय स्नायु संस्थान यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम के क्रिया के आधार पर काम करता है, जो सात प्रकार का होता है, A B C D R R O. मैंने आपको ट्रिक बताया हुआ था। ए से हो जाएगा एडॉप्टेशन एबिलिटी, बी से बैलेंस एबिलिटी, सी से क्यूपलिंग एबिलिटी, डी से डिफ्रेंसिएशन एबिलिटी, आर से रिदमिक एबिलिटी, फिर आर से रिएक्शन एबिलिटी और ओ से ओरिएंटेशन एबिलिटी। तो यहाँ पे ऑप्शन जैसे कि लय योग्यता दिया है, यानी कि लय योग्यता मतलब A rhythmic ability. Rhythmic ability क्या होता है? जो बाहरी आवाज़ से या वह योग्यता जो किसी गामक क्रियाओं में बाहरी गतिविधियों के लय को तुरंत ग्रहण करे, जैसे कि स्केटिंग और जिम्नास्टिक में खिलाड़ी म्यूजिक के आधार पर अपनी गतिविधि करता है। एंड बी है अनुकूलन योग्यता यानी कि एडाप्टेबिलिटी। अनुकूलन योग्यता क्या होता है दोस्तों? बदलती हुई परिस्थिति के अनुसार अपने आप को उसमें ढाल लेना, यानी कि बदलती हुई परिस्थिति के अनुसार खिलाड़ी अपने गतिविधियों को प्रभावशाली ढंग से परिवर्तन कर लेता है। उस परिस्थिति में अचानक से परिवर्तन होता है, उसमें अपने आप को बदल लेता है, ढाल लेता है, उसी को एडाप्टेशन कहते हैं, अनुकूलन योग्यता कहते हैं। I hope कि आपको समझ में आया होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आठ है कि लो बैक पेन के निदान व उपचार के लिए कौन सा परीक्षण विकसित हुआ? Which test was developed for diagnosis and treatment of low back pain. तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्रॉस वेबर शक्ति परीक्षण हो जाएगा, जो मिनिमम मस्कुलर फिटनेस टेस्ट को मेजर करता है, जो उन्नीस सौ चौवन में हंस क्रॉस और रूफ एफ हरिसलैंड ने बनाया हुआ था, जिसमें से छः आइटम्स थे, जिसमें से abdominal means pose, abdominal pulse pose, pose and lower abdomen, upper back, lower back, floor to touch आदि इसमें छः बैटरीज थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्न में से कौन सा योग शुद्धि से संबंधित है? तो दोस्तों which of the following yoga is related to purification. तो दोस्तों कौन सा इसमें योग शुद्धि से संबंधित है? तो यहाँ पे हठ योग जो है योग शुद्धि से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। जैसा कि आप जानते हैं, भौतिक व मानसिक पवित्रता व संतुलन प्राप्त करने के लिए हठ योग एक साधन है। खान पान की आदतों के कारण शरीर में जो एकत्र टॉक्सिन व गंदगी को दूर करने के लिए हठ योग किया जाता है। जब टॉक्सिन निकल जाता है तो शरीर पवित्रता की स्थिति में पहुंच जाता है, जिससे आंतरिक हिस्सों की कार्यक्षमता में संतुलन आ जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दस है कि निम्न में से न्यूरॉन की प्रकार कौन सी नहीं है? Which of the following is not type of neuron. दोस्तों यहाँ पे जो न्यूरॉन होता है, तंत्रिका कोशिका होती है, ये तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें से आपका होता है sensory neuron, motor neurons and intermediate neuron. ठीक है, sensory neuron, motor neurons and intermediate neuron. यहाँ पे sensory neuron option number D सही है, ठीक है, एंड मोटर न्यूरॉन ए भी बी वाला सही है, इंटरमीडिएट न्यूरॉन ए वाला भी सही है। ठीक है, तो ए सही है, बी सही है एंड डी सही है। स्टैटिक आपका नहीं होगा, आपका ये गलत है। ठीक है, स्टैटिक आपका नहीं होगा, ये गलत है। तो यहाँ पे तीन प्रकार के होते हैं, इसमें कौन नहीं है न्यूरॉन का प्रकार दोस्तों? स्टैटिक नहीं है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे गलत होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे गलत हो जाएगा, यहाँ पे नहीं है। जैसा कि न्यूरॉन तीन प्रकार के होते हैं, मुख्य रूप से कार्य के आधार पर सेंसरी न्यूरॉन जिसे हम एफ्रियंट न्यूरॉन या संवेदी न्यूरॉन भी कहते हैं, दूसरा होता है मोटर न्यूरॉन जिसे इफ्रेंट न्यूरॉन कहते हैं, तीसरा इंटरमीडिएट न्यूरॉन। जो सेंसरी न्यूरॉन होता है दोस्तों, वो संवेदनाओं को या संदेशों को हमारे ज्ञान इंद्रियों से, जो सेंसरी ऑर्गन्स हैं उनसे ग्रहण करके हमारे मस्तिष्क यानी केंद्रीय तंत्रिका तंत्र तक यानी मस्तिष्क और मेरुरज्जु तक पहुंचाते हैं। वहाँ पे जो भी कैलकुलेशन होता है उस सभी सूचनाओं को पुनः हमारे मांसपेशियों तक, अंगों तक पहुंचाते हैं मोटर न्यूरॉन्स। मोटर न्यूरॉन्स दूसरा होता है जो संदेशों अथवा उद्दीपनों को सेंट्रल नर्वस सिस्टम से, स्पाइनल कॉर्ड और मस्तिष्क से शरीर के विभिन्न कार्यकारी अंगों, पेशियों तक ले जाते हैं और इसके परिणाम स्वरूप पेशियां जो है कार्य करती हैं। तीसरा होता है इंटरमीडिएट न्यूरॉन, जो पूरी तरह सीएनएस में स्थित होती है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में, और इसका बाहरी वातावरण से कोई संपर्क नहीं होता इंटरमीडिएट न्यूरॉन से। I hope कि आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मस्तिष्क के अध्ययन के लिए मनोविज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? Who first use the term psychology for the study of the mind. तो सबसे पहले जैसे कि आप जानते हैं मनोविज्ञान के पिता विलियम वुंट है। एक क्वेश्चन भी बीपीएससी टीआरई टू में पूछा हुआ था दोस्तों कि मनोविज्ञान के पिता कौन है, या सीधे लिखा हुआ था व्यवहारिक मनोविज्ञान के पिता कौन है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा विलियम वुंट। लेकिन सबसे पहले मनोविज्ञान शब्द का प्रयोग किसने किया था, तो वह किया था रुडोल्फ गोइकिल ने। किसने किया था? रुडोल्फ गोइकिल ने। Option number B right answer होगा। तो मनोविज्ञान के पिता हैं विलियम वुंट, या प्रयोगात्मक मनोविज्ञान या व्यवहारात्मक मनोविज्ञान कहेगा। यहाँ पे व्यवहारवाद, वहाँ पे दर्शन वाला बात नहीं कर रहा है। दर्शन में अगर व्यवहारवाद बोलेगा, प्रयोगवाद बोलेगा तो जॉन डीवी हो जाएंगे। और यहाँ पे मनोविज्ञान के पिता यानी व्यवहारिक मनोविज्ञान या प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के पिता कहेगा तो विलियम वुंट हो जाएंगे। ठीक है, और व्यवहारवाद के जन्मदाता कहेगा सीधे तो वाटसन हो जाएंगे। लेकिन व्यवहारिक मनोविज्ञान शब्द जुड़ेगा, मनोविज्ञान के पिता यानी व्यवहारिक मनोविज्ञान या प्रयोगात्मक मनोविज्ञान कहेगा तो विलियम वुंट होंगे, ठीक है, आप याद रखिएगा। और आधुनिक मनोविज्ञान के पिता हैं विलियम जेम्स, और खेल मनोविज्ञान के पिता गोल कोलमैन ग्रिफिथ हैं, और शिक्षा मनोविज्ञान के पिता थॉर्नडाइक हैं। और याद रखिएगा ये सभी चीज़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सी उत्तोलक में बल आधार तथा भार के बीच में होता है? In which type of lever the force is between the fulcrum and the load. दोस्तों जैसा कि मैंने आपको ट्रिक बताया हुआ था दोस्तों, जैसा कि आपने सही आंसर टिक कर दिया होगा, आप क्वेश्चन पढ़ते ही, तो ये मैंने आपको ट्रिक बताया हुआ था एफ ए आर एंड तीन सौ बारह, ठीक है। अब देखेंगे आर के नीचे क्या है, दो है, ए के नीचे एक है, एफ के नीचे थ्री है, यानी कि आपका जो ए के नीचे वन है, यानी कि फर्स्ट प्रकार के लीवर में एक्सिस बीच में होगा फोर्स और रेसिस्टेंस के, फोर्स यानी बल और भार के, रेसिस्टेंस मतलब भार। और सेकेंड प्रकार के लीवर में रेसिस्टेंस यानी भार बीच में होगा, और थर्ड प्रकार के लीवर में फोर्स यानी बल बीच में होगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि कौन सी उत्तोलक में बल किसके बीच में है, आधार और भार के बीच में। तो बल आधार और भार के बीच में किसमें होगा दोस्तों, बीच में आपका थ्री के ऊपर क्या है, एफ है, यानी तृतीय प्रकार का उत्तोलक यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट होगा, थर्ड टाइप का उत्तोलक राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टू हेल विथ हॉकी इनमें से किसकी आत्मकथा है? टू हेल विद हॉकी इनमें से किसकी आत्मकथा है? तो दोस्तों टू हेल विद हॉकी इसमें असलम शेर खां की आत्मकथा है। असलम शेर खान जो है भारतीय हॉकी खिलाड़ी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चौदह है, हेपेटाइटिस बी वायरस शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? Hepatitis B virus affects which organ of the body. तो दोस्तों आप सबको पता है कि हमारा यकृत जो है, लीवर जो है खराब हो जाने से ये सब होता है। क्या होता है कि कभी-कभी बहुत ज़्यादा, बहुत एक्सेस मात्रा में, बहुत ज़्यादा मात्रा में आरबीसी जो है वो मरता है और आकर के लीवर में मरे हुए आरबीसी के द्वारा ही बिलीरुबिन और पित्तरस का निर्माण होता है। और बहुत ज़्यादा बनने से क्या होता है कि किडनी उसको संभाल नहीं पाता है, यकृत उसको, सॉरी दोस्तों किडनी नहीं, यकृत यानी लीवर उसको संभाल नहीं पाता है और बहुत ज़्यादा मात्रा में, अम, पित्तरस का निर्माण होने लगता है। और जो किडनी की, ए, सॉरी दोस्तों यकृत यानी कि लीवर की क्षमता होती है रक्त से बिलीरुबिन यानी कि और पित्तरस को अलग करने की वो समाप्त हो जाती है और रक्त में पित्तरस फैलने लगता है, रक्त के साथ प्रवाहित होने लगता है, जिसे हम पीलिया कहते हैं, यानी हेपेटाइटिस कहते हैं, जॉन्डिस कहते हैं। ठीक है, तो हेपेटाइटिस बी वायरस शरीर के यकृत को प्रभावित करता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयास एवं पुनः शक्ति प्राप्ति का सिद्धांत आधारित है। The principle of effort and recovery is based on. तो प्रयास एवं पुनः शक्ति प्राप्ति सिद्धांत किस पर आधारित है? अंतराल प्रशिक्षण पर, यानी कि इंटरवल ट्रेनिंग मेथड पर। किस पर आधारित है? इंटरवल ट्रेनिंग मेथड पर। ठीक है, और इंटरवल ट्रेनिंग मेथड जो है इसकी खोज 1920 में रेंडले व गर्चलर और विकिला ने किया था। सहनशीलता और गति सहनशीलता को विकसित होती है। इसको इंटरवल ट्रेनिंग मेथड को टेरेस प्रशिक्षण भी कहा जाता है। और दोस्तों इसको रेस्ट एंड केफोर्ड विधि, आराम और प्रयास विधि भी कहा जाता है। इसमें क्या होता है कि अनकम्प्लीट रिकवरी दिया जाता है, यानी कि कुछ समय तक अभ्यास किया जाता है, क्रियाकलाप किया जाता है और कुछ समय के तक करके आराम लेकर पुनः क्रियाकलाप को आरंभ किया जाता है। यानी कि एग्जाम्पल के लिए हृदय गति 180 प्रति मिनट तक पहुंच जाती है और अधूरी क्षतिपूर्ति यानी अनकम्प्लीट रिकवरी के आधार पर जब हृदय गति 120 से 140 प्रति मिनट पहुंच जाती है तो क्रिया को पुनः शुरू कर दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 16 है कि वृद्धावस्था में आंखों में सामान्य समस्या होती है। Which is the common eyes problem in old age. तो दोस्तों यहाँ पे कैटरेक्ट यानी कि मोतियाबिंद हो जाता है, कैटरेक्ट यानी कि मोतियाबिंद हो जाता है। मोतियाबिंद क्या होता है, जब आंखों के लेंस जो होता है उसमें सफ़ेद परत जमा हो जाता है उसे मोतियाबिंद कहते हैं। और आंख में धुंधला दिखाई देने लगता है, रात को देखने में परेशानी होती है, दोहरा और पीले रंग का दिखाई देता है। अब जब आँखों आंखों में काले परत जमा हो जाता है तो कुछ भी दिखाई नहीं देता, जिसे काला मोतियाबिंद भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से क्या अनुवांशिक अक्षय निधि के रूप में जाना जाता है? Which of the following is known as genetic endowment. दोस्तों अनुवांशिक अक्षय निधि के रूप में हमारा स्पीड यानी कि तेजी तीव्रता जाना जाता है। स्पीड यानी गति आपको, क्योंकि यह जन्म से ही बच्चा माँ के पेट में रहता है तभी से ये गति, उछलना कूदना और चालू हो जाता है। ये अनुवांशिक अक्षय निधि है, इसलिए इसको अनुवांशिक अक्षय निधि बोला जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैरियाट्रिक सर्जरी जीवन शैली से जुड़ी किसी आम बीमारी को ठीक करने के लिए ज़रूरी है। Bariatric surgery is needed to cure any of the common lifestyle disease. तो दोस्तों बैरियाट्रिक सर्जरी जीवन शैली से जुड़ी, ये बैरियाट्रिक सर्जरी जो होता है मोटापा यानी कि ओबेसिटी को कम करने के लिए किया जाता है, जिसमें जो फैट वाला सेल होता है उसको खींच खींच कर बाहर निकाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक धावन पथ में एक लाइन की चौड़ाई कितनी होती है? तो यहाँ पे लाइन का मतलब लेन है दोस्तों, लाइन नहीं है, या सॉरी यहाँ पे what is the width of a line नहीं लेन है, ठीक है। लाइन तो एक जो लाइन खींचा जाता है उसको बोला जाएगा। इसमें आठ लेन होते हैं तो आठों लेन में से एक लाइन का जो चौड़ाई होता है वो कितना होता है, तो वन पॉइंट टू टू होता है। कितना होता है? वन पॉइंट टू टू होता है। अगर लाइन की मोटाई पूछेगा तो खाली पाँच सेंटीमीटर होगा, लेकिन ये लेन की चौड़ाई पूछ रहा है तो वन पॉइंट टू टू होता है। तो यहाँ पे वन पॉइंट टू टू किसी ऑप्शन में दिया हुआ नहीं है, तो नॉन ऑफ the above यानी कि आपका उपरोक्त में से कोई नहीं ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एंड लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का, मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि शर्करा को नियंत्रित करती है? Which gland in human body control sugar. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि जो हमारा पैंक्रियाज है मिक्स्ड ग्लैंड है। पैंक्रियाज जो है हमारे शरीर में शर्करा को नियंत्रित करती है। पैंक्रियाज से हार्मोन और एंजाइम दोनों स्रावित होती हैं, इसलिए इसको मिक्स ग्लैंड कहते हैं। और पैंक्रियाज के लैंगरहैंस की दीपिकाओं से चार प्रकार की कोशिकाएं निकलती हैं, अल्फा, बीटा, डेल्टा एवं एफ कोशिका। अल्फा कोशिका से ग्लूकागॉन हार्मोन, बीटा कोशिका से इंसुलिन हार्मोन, अल्फा कोशिका से सोमेटोस्टेटिन हार्मोन, एफ कोशिका से पॉलीपेप्टाइड हार्मोन का स्राव होता है। जिसमें से जो अल्फा कोशिका से ग्लूकागॉन हार्मोन होता है वह यकृत को उत्प्रेरित करके ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है, यानी इसके कारण रक्त में ग्लूकोज का स्तर बढ़ जाता है, यानी कि ये भी ग्लाइको शर्करा को नियंत्रित करती है। अब बीटा कोशिका से इंसुलिन हार्मोन उत्पन्न होता है जो जल में घुलनशील होता है और रक्त में उपस्थित ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलता है, जिससे कि ग्लूकागॉन ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलता है, तो जो इंसुलिन होता है ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलता है। और जैसे कि और रक्त में ग्लूकोज का स्तर कम हो जाता है, यानी जैसे इंसुलिन की कमी हो जाती है, जब कमी हो जाती है तो इंसुलिन क्या काम करता है, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलता है। तो कमी हो जाती है तो ग्लूकोज ग्लाइकोजन में नहीं बदल पाता है और ग्लूकोज यानी जो शर्करा होता है रक्त में प्रवाहित होने लगता है, इसी को डायबिटीज या मधुमेह कहते हैं। इस प्रकार जो है आपका ग्लूकागॉन एंड इंसुलिन जो है शर्करा को नियंत्रित करता है, यानी पैंक्रियाज ग्लैंड आपका शर्करा को नियंत्रित करता है। दोस्तों ये था आज के सेशन का बीस M C Q question. I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। जो भी क्वेश्चन में कुछ डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए। और दोस्तों इसी तरह डेली बेसिस से प्रैक्टिस कीजिए, आपके पास टाइम नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।